आज की वीडियो में मैं आप लोगों को सफ़ेद बालों को काला करने वाला ऑयल बता रही हूँ। ऐसे तो मैंने पहले एक melanin oil की रेसिपी भी शेयर की थी, जिस ऑयल का यूज़ करने के बाद बहुत सारे सब्सक्राइबर को अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। आज मैं जो ऑयल बताने वाली हूँ उसमें मैंने कुछ ऐसी ingredients का कॉम्बिनेशन लिया है जो बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं। मैं इस ऑयल को तिल के तेल में बना रही हूँ। आप चाहें तो इसे सरसों के तेल में या कोकोनट ऑयल में भी बना सकते हैं। इसके अलावा हम इस ऑयल में चार ऐसी चीज़ों को इन्फ्यूज़ करेंगे जो सफ़ेद बालों को काला करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। नंबर वन, Turai. मैंने ये प्लेन वाली Turai ली है। यूट्यूब पर सभी लोग धारी वाली Turai यूज़ करते हैं, लेकिन मेरे नाना जी आयुर्वेदिक डॉक्टर थे, वे हमेशा grey hair के लिए इसी Turai को रिकमेंड करते थे। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम के करीब प्लेन वाली Turai ली है और इसे अच्छी तरह से धो लिया है। इसके छिलके को हटाने की ज़रूरत नहीं है, इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में ऐसे ही काट लेना। Turai सफ़ेद बालों को काला करने के लिए एक रामबाण रेमेडी है। बहुत से मेल सब्सक्राइबर मुझे बताते रहते हैं कि उनकी दाढ़ी के बाल सफ़ेद हो रहे हैं। ऐसी कंडीशन में इस ऑयल का इस्तेमाल करने के साथ-साथ आप अपनी डाइट में Turai का इंटेक बढ़ा देना। आयुर्वेद में 90% बालों के सफ़ेद होने की वजह पित्त को माना जाता है। Turai का सेवन करने से पित्त शांत हो जाता है और पित्त के बढ़ने की सबसे बड़ी वजह होती है स्ट्रेस। अक्सर जिन लोगों के बाल सफ़ेद होते हैं उन लोगों का सबसे बड़ा स्ट्रेस तो बालों को लेकर ही होता है। किसी भी तरह का स्ट्रेस हो तो आप अपनी डाइट में Turai का सेवन बढ़ा दें। Turai आपके पित्त को कंट्रोल करेगी। साथ में Turai का एक और गुण होता है, ये बालों के पिगमेंटेशन को भी बढ़ाती है। आप लोगों ने मेरी reverse grey hair success stories की प्लेलिस्ट के सभी वीडियोस देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि मेरी एक सब्सक्राइबर मोनिका चौधरी जी ने कहा था कि आप सही बता रही हो, मेरे भी किसी रिलेटिव के हेयर बहुत वाइट थे, उन्होंने खाने में Turai आंवला बहुत खाया और amla powder, beetroot juice, green mehndi में मिलाकर हेयर मास्क वीक में दो बार अप्लाई किया, उनके भी सारे वाइट हेयर black हो गए। इस कमेंट से आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि Turai सफ़ेद बालों के लिए कितनी ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। Turai का इंटेक आप ज़्यादा से ज़्यादा करें, लेकिन Turai को ओवर कुक करके नहीं खाना है, क्योंकि इसे ज़्यादा पकाने से इसके पोषक तत्व कम हो जाते हैं। Turai बनाते वक्त इसके छिलकों को कुछ लोग फेंक देते हैं। आपको Turai और Turai के छिलकों का भी इंटेक करना होगा। Turai के छिलकों की स्वादिष्ट चटनी बना सकते हैं और Turai की कम मसाले वाली सब्जी बनाकर इसका सेवन कर सकते हैं। अगर आप grey hair के लिए Turai की सब्जी और Turai के छिलकों की चटनी की रेसिपी चाहते हैं तो मैं उस पर भी अलग से वीडियो बना दूंगी, आप लोग मुझे कमेंट में बता देना। नंबर टू, आंवला।
सभी लोग जानते हैं कि आंवला बालों को काला करने के लिए जादू की तरह काम करता है। मेरी grey hair सक्सेस स्टोरीज के वीडियोस आपने देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि कई लोगों ने आंवले का इंटेक और एप्लीकेशन करके अपने बालों को काला कर लिया है। अभी मैंने जो मोनिका चौधरी जी का कमेंट दिखाया था कि उनकी रिलेटिव ने Turai के साथ साथ आंवले का इंटेक बहुत ज़्यादा किया। Turai भी बालों को काला करती है और आंवला भी बालों को काला करता है। जब दोनों का इंटेक साथ में बढ़ा दिया जाए तो बाल तो काले होंगे ही। ये देखिए, राहुल सिंह जी ने भी बताया है कि एक साल तक आंवला खाने से और व्यायाम करने से उनके सफ़ेद बाल काले हो गए। ये देखिए, जितेंद्र सिंह जी ने भी बताया है कि बाल काले करना कोई बड़ा मुद्दा नहीं है, लेकिन पेशेंस रखना पड़ता है। आंवले का मुरब्बा खाओ लगातार सुबह शाम एक साल तक खाने से आपके बाल इतने काले हो जाएंगे कि आपको खुद को परेशानी होगी। उन्होंने बताया है कि उनके बाल बहुत ज़्यादा काले हो गए हैं और नकली जैसे लगते हैं। मतलब आंवले का इंटेक तो बहुत ही ज़रूरी होता है। कम से कम दो आंवला डेली किसी भी फॉर्म में खा सकते हैं। इसीलिए मैंने इस ऑयल में सेकंड इंग्रेडिएंट Fresh amla लिए हैं। अभी Fresh amla का सीज़न चल रहा है तो आप Fresh amla ही लेना, लेकिन Fresh amla का सीज़न चला जाएगा तो आप ड्राई आंवला ले सकते हैं। नंबर थ्री, Curry leaves. इस ऑयल में मैं थर्ड इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ कड़ी पत्ता, जो कि आसानी से हर जगह मिल जाता है। कड़ी पत्ता के बारे में तो सभी जानते हैं कि ये बालों को काला करने वाली सबसे इम्पॉर्टेंट रेमेडी है। Curry leaves का एप्लीकेशन आप बालों में ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन Curry leaves का इंटेक आप सीमित मात्रा में ही करें, क्योंकि Curry leaves ब्लड शुगर को डाउन करता है। मेरी एक सब्सक्राइबर ने बताया कि उनके घर पे कड़ी पत्ते का पेड़ है और वो अपने सफ़ेद बालों को काला करने के लिए ढेर सारे कड़ी पत्तों को पीसकर एक कटोरा भर के उस पीसे हुए कड़ी पत्ते को खाती थी। लगभग एक महीनों तक लगातार उन्होंने एक बड़ा कटोरा भर के कड़ी पत्तों को खाया। अचानक उनका शरीर ढीला पड़ने लगा और कमजोरी आ गई। तब वो डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर ने बताया कि उनका शुगर डाउन हो गया है बहुत ज़्यादा कड़ी पत्ता खाने की वजह से। इसीलिए आप कड़ी पत्ते का सेवन सीमित मात्रा में ही करें। एक दिन में आठ से दस पत्ते काफ़ी हैं। या कड़ी पत्ते को कुकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इसकी चटनी बनाकर हफ्ते में एक बार इसकी चटनी खा सकते हैं। सीमित मात्रा में खाने से कोई तकलीफ नहीं होगी। इसे बालों में अप्लाई करने से भी अमेजिंग रिजल्ट मिलते हैं। इसीलिए मैंने इस ऑयल को बनाने के लिए एक मुट्ठी Fresh Curry leaves लिए हैं। नंबर फोर, Kalonji. मैंने फोर्थ इंग्रेडिएंट ली है Kalonji, जो कि सफ़ेद बालों को काला करने के लिए बेस्ट रेमेडी है। How to make. सबसे पहले लगभग 200 ग्राम Turai को पानी से अच्छी तरह से धोकर उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे।
फिर लगभग 200 ग्राम Fresh amla को अच्छी तरह से पानी से धोकर उसे भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना। लेकिन आंवला को आप किसी प्लास्टिक की या कांच की प्लेट में ही रखना, मेटल की प्लेट में इसे बिल्कुल नहीं रखना, नहीं तो मेटल की प्लेट ख़राब हो जाएगी। अब इन दोनों को छाँव में दो से तीन दिन के लिए सूखने के लिए खुला ही छोड़ देंगे। इन्हें धूप में नहीं रखना है, इन्हें छाँव में ही सुखाना है। तीन दिन तक मैंने इन्हें रूम टेम्परेचर पर खुला छोड़ दिया था। अभी विंटर सीज़न चल रहा है, इसीलिए ये पूरी तरह से सूखे नहीं हैं, लेकिन तेल बनाने के लिए ये तैयार हैं। आज चौथा दिन है और ये सूखने के बाद थोड़ी सी कम क्वांटिटी के दिख रहे हैं। अब एक प्लेट में लेंगे आंवला, तुरई और एक मुट्ठी Fresh Curry leaves. इन Curry leaves को मैंने पानी से अच्छी तरह से धोकर पोंछ लिया है और थ्री टेबलस्पून Kalonji के बीज लेंगे। फिर एक हैवी बॉटम का पैन लेना है। अगर आपके पैन का बॉटम हैवी नहीं होगा तो ऑयल जल सकता है, वो ठीक से इन्फ्यूज़ नहीं हो पाएगा। इस पैन में 400 ml तिल का तेल डाल देंगे। आप चाहें तो सरसों का तेल या नारियल का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। इस ऑयल में मैंने सारे ingredients को डाल दिया है। अब इसे लो फ्लेम पर रखेंगे। ध्यान रखना कि आपको इसे लो फ्लेम पर ही पकाना है। बीच-बीच में आप चम्मच से मिला लेना। जैसे जैसे ऑयल गर्म होगा, इसमें ये सारी ingredients oil में अच्छी तरह से इन्फ्यूज़ होने लगेंगी। इसमें आंवला और तुरई को डार्क ब्राउन होने तक पकाना है। ऑयल में मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, नहीं तो ऑयल ख़राब हो सकता है। ये देखिए, सारे ingredients oil में अच्छी तरह से पकने लगे हैं और इसमें तुरई और आंवला ब्राउन हो चुके हैं। अभी सारी चीज़ें ऑयल में अच्छी तरह से पक चुकी हैं। गैस को बंद कर देंगे और ऑयल को ऐसे ही खुला ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब ऑयल ठंडा हो चुका है। इसे साफ सूखी कांच की बॉटल में छान कर स्टोर कर लेंगे। इस ऑयल को आप चार महीनों तक रूम टेम्परेचर पर स्टोर करके रख सकते हैं। ये ऑयल तैयार हो चुका है। इस ऑयल को हफ्ते में दो से तीन बार लगा सकते हैं। रात को सोने से पहले इस ऑयल को बालों की जड़ों में लगाकर हल्के हाथों से कम से कम 10 से 15 मिनट तक स्कैल्प में मालिश करें, जिसकी वजह से ऑयल स्कैल्प में अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाएगा और मसाज करने की वजह से स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा।
मॉर्निंग में आप किसी भी माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर सकते हैं। इस ऑयल को लगाने के साथ साथ आप डेली कम से कम पंद्रह मिनट तक व्यायाम ज़रूर करें और डेली दो आंवला खाएं और जितना हो सके Turai का सेवन करें। जब आपके बाल काले होने लगेंगे तो मुझे अपना सारा डिटेल इंस्टाग्राम पर बताएं। मेरे इंस्टाग्राम की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोगों को जिस चीज़ से भी रिज़ल्ट मिले वो मुझसे ज़रूर शेयर करें, जिसकी वजह से दूसरों को मोटिवेशन और सही गाइडेंस मिलेगा और सभी को सफ़ेद बालों से छुटकारा भी मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये तेल पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को मेरा ये तेल पसंद आया तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझसे जुड़े रहने के लिए मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you दोस्तों, thank you.